दोस्तों, आज के इस video में हम सीखने वाले हैं Indian toilet proper seat fitting किस तरह से की जाती है, किस तरह toilet seat fitting की जाती है दोस्तों, किस तरह Flush valve का कनेक्शन किया जाता है, हमारे पास जो शीट के लिए मुर्गा होता है उसे किस तरह फिट करना होता है, उसको सेंटर किस तरह निकाला जाता है दोस्तों, ये सब कुछ आज के इस video में हम स्टेप बाय स्टेप काफ़ी आसान तरीके से सीखने वाले हैं। इस video को देखने के बाद आप टॉयलेट प्रॉपर seat fitting काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सीख लेते हैं किस तरह toilet seat fitting की जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास एक टॉयलेट बना हुआ है, यहाँ पे हमने Nal fitting का भी काम किया है और यहीं पे ऊपर की ओर भी हमारा एक टॉयलेट बनने वाला है, तो उसके लिए भी हमने पाइप फिटिंग की है। देख सकते हैं ऊपर की ओर हमारे पाइप भी गए हुए हैं। यहाँ पे हमारी एक toilet seat fitting हमें ऊपर की ओर फिट करना होगी। और यहाँ पे हमने जो मुर्गा पीट है, मुर्गा फिट किया है शीट के लिए। इसका यहाँ पे देख सकते हैं पास में टैंक बना हुआ है नीचे की ओर, जिसका पाइप हमने यहाँ पे नीचे की ओर डाला है। अब यहाँ पे शीट फिटिंग करने से पहले सबसे पहले हमें शीट की नपती करना होती है, क्योंकि शीट जो होती है वो काफ़ी अलग अलग साइज़ की होती है। हमारे पास छोटी शीट भी आती है और बड़ी शीट भी आती है, तो पहले हमें शीट की नपती कर लेना है। यहाँ पे हमारे पास जो शीट की जो चौड़ाई है दोस्तों वो अट्ठारह इंच आने वाली है और इसकी जो लंबाई है वो इक्कीस इंच भी होती है और चौबीस इंच की भी शीट होती है दोस्तों। तो हमारे पास जो शीट है वो चौबीस इंच की शीट है, दो फीट की शीट है। तो इस तरह से हमें सबसे पहले इसकी नपती करना होती है। अब यहाँ पे इसी के लिए हमें यहाँ पे इसकी नपती के हिसाब से इस मुर्गे को फिट करना होगा। तो हमारे पास जो टॉयलेट की लंबाई आने वाली है वो चालीस इंच आने वाली है और चौबीस इंच की seat है हमारे पास, तो हमें चालीस में चौबीस को माइनस कर लेना है दोस्तों। तो हमारे पास सिर्फ सोलह इंच जगह बच रही है। तो सोलह इंच के बाद हमें यहाँ पे पीछे की ओर आठ इंच जगह छोड़ना होगी और आठ इंच जगह आगे की ओर छोड़ना होगी। हमारे पास जो शीट की जो लंबाई है वो चौबीस इंच है दोस्तों, तो आठ आठ इंच हमें आगे पीछे की ओर दोनों जगह छोड़ देना है ताकि हमें यूज़ करने में कोई भी परेशानी ना हो। अब इस तरह से हमें इसकी चौड़ाई नाप लेना है। हम देख सकते हैं तीन फीट की हमारे पास चौड़ाई है शीट की। तो हमारे पास जो मुर्गा आने वाला है पी ट्रैप मुर्गा शीट के लिए, उसका सेंटर हमें यहाँ पे अट्ठारह इंच पर रख देना है, डेढ़ फीट पे। आपको इस तरह से मुर्गे की पहले नपती कर लेना है दोस्तों शीट के लिए। ये हमारा जो पाइप आया हुआ है नल का, इसी से हमें Flush valve का कनेक्शन करना है इसे नीचे की ओर। और Flush valve के अलावा हमें पे एक पॉइंट और देना होता है toilet seat fitting के लिए दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा Nal fitting का भी काम हो चुका है। अब यहाँ पे हमें शीट के लिए सबसे पहले इसका लेवल करना होगा। अगर आप इसको मुर्गे को लेवल में फिट नहीं करेंगे तो यहाँ से इस तरह से बदबू आ सकती है। हमारी जो टैंक की बदबू है वो यहाँ से आ सकती है शीट के मुर्गे से। तो आपको इसको पी ट्रैप मुर्गे को अच्छे से फिट कर लेना है। सबसे पहले आपको इस तरह से इसके मेजर टेप से भी इसका लेवल कर लेना है, लेवल टेप से। और अगर आपके पास लेवल टेप ना हो तो आप पानी से भी इसका लेवल कर सकते हैं दोस्तों। इसमें पानी डाल के देख लें, अगर आपका पानी यहाँ पे कोने तक, कोर तक भरा हुआ है तो आप समझ लो कि हमारा जो मुर्गा पी ट्रैप मुर्गा है वो लेवल में फिट है। अब यहाँ से बदबू नहीं आएगी। इसमें आप जब भी इसको फिट करें तो आपको पानी देख लेना है कि इसमें पानी भरा हुआ होना चाहिए। ये जो पानी होता है, जो हमारे टैंक की बदबू आती है, वो उसे रोके रखता है दोस्तों। तो आपको इस तरह से इसका लेवल कर लेना है। अब लेवल करने के बाद अभी इसके यहाँ पे हमें चारों तरफ इसको अच्छे से मजबूत फिट करना होगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पे चारों तरफ सीमेंट लगाना होगी।
तो यहाँ पे आपको इस तरह से इसके चारों तरफ जितनी भी जो गैप है वहाँ पे आपको अच्छी मजबूत सीमेंट लगा लेना है। दोस्तों अगर आप electric का या plumbing का काम सीखना चाहते हैं, इस तरह toilet fitting सीखना चाहते हैं, nal fitting सीखना चाहते हैं, वॉल मिक्सर फिटिंग सीखना चाहते हैं, plumbing के जितने भी काम होते हैं हमारे घर में डैमेज लाइन के काम होते हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारे channel को subscribe kijiye, क्योंकि इस channel पर हम electric के, plumbing के, house wiring के, nal fitting के, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड wiring के, electric और plumbing के जितने भी काम होते हैं दोस्तों वो सब कुछ आगे channel पर video डालने वाले हैं और काफ़ी video डाल भी चुके हैं channel पर हम। अगर आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर कर लें। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पीटर मुर्गा अच्छे से फिट हो चुका है। यहाँ पे आपको सिर्फ सीमेंट ही लगाना है और इसके पास जो आइट साइड जो गैप है, खाली गैप है, वहाँ पे आप कुछ भी मटेरियल वगैरह डाल सकते हैं दोस्तों इस तरह से। चलिए हम यहाँ पे हम seat को यहाँ पे रख के देख लेते हैं, उसका लेवल कर लेते हैं। हमें seat फिटिंग करने से पहले इसका लेवल भी करना होता है। और seat के नीचे जो आइट साइड गैप होती है दोस्तों, खाली गैप होती है, वहाँ पे हमें सीमेंट लगा देना है। यहाँ पे हमारा जो मटेरियल वगैरह है ये थोड़ा नीचे की ओर है। आपको seat के नीचे जो गैप होती है दोस्तों वहाँ पे सिर्फ आपको सीमेंट ही लगाना है, जिससे आपकी seat काफ़ी मजबूत फिट होगी। इसमें बैठने वगैरह में अगर आप इस तरह से मटेरियल से फिट करेंगे तो हमारी सीमेंट बाकी हो सकती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप जो नीचे की ओर जो खाली गैप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको सीमेंट लगा देना है, अच्छे से सीमेंट का माल लगाना है। तो चलिए यहाँ पे हम seat की नपती कर लेते हैं। आपको यहाँ से seat के इस तरफ से दोनों तो कोने नाप लेना है कि seat हमें कहीं से बाकी ना हो। हमारी जो पीछे की ओर दीवार होती है या आगे की ओर आपको कहीं से भी एक तरफ से इस तरह से इसकी नपती कर लेना है। दोनों कोने seat के बराबर आना चाहिए दोस्तों। और ये हमारे पास एक लेवल टेप है, आपको इस तरह से seat का लेवल भी करना होता है। आपकी seat कहीं से बाकी हो, ये हमारे पास लेवल में जो पानी है सेंटर में, और आपकी seat सही से होगी तो हमारा जो पानी है इसका लेवल में आ जाएगा दोस्तों सेंटर में। तो आपको इस तरह से seat का लेवल भी करना होता है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारी seat बिल्कुल लेवल में है। अब यहाँ पे इसके चारों तरफ हमें सीमेंट लगा देना है, अच्छे से टाइट कर देना है दोस्तों कि हमारी seat जो है अच्छे से मजबूत फिट हो सके। तो इसके बाद जितने भी जो खाली गैप है उसमें सीमेंट लगा देना है। और उसके बाद यहाँ पे हमें फ्लश का कनेक्शन भी करना है अभी आगे चल के। तो पहले हम थोड़ी seat को मजबूत कर लेते हैं। इस तरह से देख सकते हैं हमें यहाँ पर सीमेंट है, इसके seat के नीचे की जितनी भी आप खाली गैप है वहाँ पे आपको सिर्फ सीमेंट ही लगाना है इस तरह से। यहाँ पे seat के नीचे का जो पैरदान होता है वो पोला होता है दोस्तों, उसमें काफ़ी गैप होती है, तो वहाँ पे आपको इस तरह से सीमेंट को अच्छे से टाइट कर देना है, खाँच देना है। इससे क्या होगा, हमारी seat काफ़ी मजबूत फिट होगी, इसमें बैठने वगैरह में seat हमारी बिल्कुल भी नहीं हलेगी। तो यहाँ पे इसकी जितनी भी आपको गैप है वहाँ पे हमें इसकी सीमेंट को अच्छे से खाँच लेते हैं दोस्तों। आपको सीमेंट को सिर्फ इसके नीचे ही लगाना है। अब यहाँ पे हमें फ्लश का कनेक्शन करना होगा। तो हमारे पास एक फ्लश का वाल है दोस्तों, इसके कनेक्शन के लिए यहाँ पे एम टी एस लगने वाली है इस तरह से।
यहाँ पे हमें इस तरह में कैप्लॉन टेप लगाना होगी इस एम टी एस में, जिससे हमारा फ्लश का कनेक्शन आने वाला है। हमारे पास एक इंच के एल्बो यूपीवीसी एल्बो जो है हमें कनेक्शन में लगने वाली है। ये हमारे पास वाशर है, जो हमारे शीट के पीछे की ओर हमारा जो गैप होती है वहाँ पे फ्लश के लिए हमें इसका वाशर का कनेक्शन करना होगा, जिससे हमारी लाइन लीकेज नहीं होगी दोस्तों। ये हमारे पास साल्वेंट है, जिससे हमारे पाइप फिटिंग के लिए आज लगने वाला है। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम फ्लश का कनेक्शन कर लेते हैं। इसके कनेक्शन के लिए यहाँ पर जो एम टी एस है, यहाँ पे हमें कैप्लॉन टेप लगाना होगी, इससे हमारी जो पानी की लाइन लीकेज नहीं होगी। इसको लगाने के बाद आपको इसको यहाँ पे अच्छे से टाइट कर देना है। इसके दोनों तरफ हमें एम टी एस लगा के इसको पानी से पाइप रिंग पाने से plumbing का हमारे पास पाना है, इससे आपको अच्छे से टाइट कर देना है दोनों तरफ। यहाँ पे हम थोड़ा सुलेशन भी लगा लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे लगाने के बाद चलिए अब फ्लश का कनेक्शन किस तरह किया जाएगा वो हम देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमें इसकी जो इसकी हमें जो शीट की हाइट है, यहाँ पे हमारा जो नल आने वाला है वो सोलह इंच पे आने वाला है। और यहाँ पे इसको आपको हमारी जो टॉयलेट की जो फर्श आने वाला है, यहाँ से Flush valve को आपको दस इंच पे रख देना है ऊपर की ओर। दस इंच काफ़ी जगह होती है दोस्तों, यूज़ करने में हमें कोई भी परेशानी नहीं होगी। आपको इसको शीट से Flush valve को दस से बारह इंच पर रख सकते हैं। तो चलिए फ्लश का कनेक्शन कर लेते हैं हम। यहाँ पे दोनों तरफ सुलेशन लगा के आपको सुलेशन अच्छे से लगाना है, कहीं से हमारी लाइन लीकेज ना हो दोस्तों। हमारे जो फ्लश का वाल है इसमें एक तीर का निशान होता है, जिस तरफ भी पानी जाता है उस तरफ हमें इस मार्ग को रखना होता है। तो हमारा जो पानी नीचे की ओर जाने वाला है तो जो फ्लश का मार्ग है वो हमें नीचे की ओर रखना होगा। अब यहाँ पे हम Flush valve को फिट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा Flush valve फिट हो चुका है। अब यहाँ पे हमें नीचे की ओर एल्बो लगाना होगी। यहाँ पे हमें चार एल्बो लगने वाली है, जिससे पाइप को हमें seat में हमारे जो पीछे की ओर कनेक्शन है वहाँ पे ले जाना होगा। तो यहाँ पे आपको जो पाइप फिटिंग करें तो seat से आपको डेढ़ से दो इंच नीचे की ओर रखना है, ताकि हमारे फर्श वगैरह लगाने में ये पाइप में कोई भी हमें कोई दिक्कत ना आए दोस्तों। तो आपको हम जो पाइप रख रहे हैं seat से दो इंच नीचे रख रहे हैं। अगर आप इसको दो इंच नीचे रखेंगे तो हमें फर्श लगाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आपको यहाँ पे इस तरह से एल्बो लगा के इसका कनेक्शन पीछे की ओर ले आना है। हमें जितना भी बड़ा पाइप का टुकड़ा लगने वाला है आपको इस तरह से नाप लेना है दोस्तों। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर कर लें, क्योंकि इस channel पर हम electric के, plumbing के, house wiring के, nal fitting के, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड फिटिंग के जितने भी plumbing और electric के काम होते हैं वो सब कुछ आगे चैनल पर video बनाने वाले हैं और काफ़ी video बना भी चुके हैं दोस्तों इस channel पर हम। और आप plumbing का electric का काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe ज़रूर kijiye. अब यहीं से हमें इस एल्बो से कनेक्शन पीछे की ओर ले आना होगा। पीछे के हमें एक वाइशर लगने वाला है sheet toilet seat fitting के लिए। कई बार हमारे जो प्लम्बर भाई होते हैं वो पाइप को इसी लगा देते हैं, तो आपको इस पाइप को ऐसे ही नहीं लगाना है शीट के पीछे, यहाँ से वाइशर से फिटिंग करना होगी। हमारे पास एक रबर का वाशर है, आपको शीट के पीछे की ओर लगाना होगा, जिससे हमारी लाइन जो है लीकेज नहीं होगी। जो लीकेजिंग की जो प्रॉब्लम ज़्यादातर होती है वो यहीं से पीछे की ओर से होती है। तो ये वाइशर को आपको इस तरह से पीछे की ओर फिट कर लेना है। अब यहाँ पे हमें जितना भी बड़ा पाइप का टुकड़ा लगने वाला है, पाइप को आपको देख सकते हैं यहाँ पे हमने कितना बड़ा पाइप का टुकड़ा नाप रहे हैं। आपको इतना बड़ा पाइप का टुकड़ा ले लेना है और शीट में पीछे की ओर इतनी अंदर इसको कर देना है दोस्तों। यहाँ पे हमको इसको इसमें फिट कर लेना है और इस पाइप को हमें वाशर के अंदर की ओर फिट कर लेना होगा।
और वाशर को लगाने के बाद यहाँ पे हमें सीमेंट भी लगाना होती है दोस्तों। तो देख सकते हैं हमारे पास Flush valve का कनेक्शन भी हो चुका है। इसका कनेक्शन करने के बाद हमें यहाँ पे लेवल टेप से इसका एक बार फिर से लेवल करना होगा, क्योंकि हमारी सीट क्या है, शीट फिट करने में Flush valve का कनेक्शन करने में कई बार हमारी शीट बाकी हो जाती है, हल जाती है। देख सकते हैं हमारी शीट बाकी हो चुकी है तो आपको इस तरह से इसको खाँच के इसको लेवल में करना होगी। यदि इस तरफ़ से हमारी शीट बैठी हुई है तो आपको इस तरह से माल से इसको इस तरह से इसको खाँच देना है। देख सकते हैं हमारे पास जो शीट है वो लेवल में आ चुकी है। अब इसकी हमारी जो आगे की ओर से भी इसको इस तरह से लेवल करना होगा। देख सकते हैं हमारे पास जो शीट है वो बिल्कुल लेवल में है और आपका और पीछे से हमें इस तरह से इसकी टेप की भी दोनों तरफ़ से नपती कर लेना है दोस्तों। और आपकी सीट कहीं से बाकी हो तो आपको इस तरह से इसको इसको लेवल में कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे पास शीट का लेवल हो चुका है। अब यहाँ पे पीछे की ओर हमने जो कनेक्शन किया है, वहाँ पे हम सीमेंट भी लगा लेते हैं दोस्तों। आपको फ्लश का कनेक्शन करने के बाद यहाँ पर आपको सिर्फ़ जो सीमेंट होती है, वो सीमेंट घोल के अच्छे से सीमेंट भी लगा लेना है, ताकि हमारी जो लाइन का जो लीकेज का प्रॉब्लम हो वो कभी भी ना हो। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फ्लश का कनेक्शन भी हो चुका है। अब यहाँ पे हमारे पास जो जितनी भी जो शीट के आई साइड जो गैप है, वहाँ पे हमें आपको अच्छे से सीमेंट जो हमारे जो सीमेंट है, वो लगा लेना है। सीमेंट आपको हमारी जो शीट फिट है, उसे एक से डेढ़ इंच नीचे रखना है, ताकि हमारा जो फर्श वगैरह लगे तो हमारा लेवल में आ जाए इसकी शीट के। आपको जब भी इस तरह से इसको सीमेंट लगाएँ तो आपको शीट से एक से डेढ़ इंच नीचे रखना है। हमारी toilet proper sheet fitting complete हो चुकी है दोस्तों। आज की इस video में काफ़ी आसान तरीके से बताया किस तरह शीट को फिट किया जाता है और यहीं पे ऊपर की ओर भी हमारा एक टॉयलेट बनने वाला है। ये हमारा पाइप ऊपर की ओर एक टॉयलेट के लिए भी काम में आने वाला है, एयर पाइप के लिए भी काम में आने वाला है और ये हमारा Flush valve का कनेक्शन भी कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों, अगर आप electric या plumbing का काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिए। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो सीमेंट है वो शीट से काफ़ी नीचे है, इसमें हमारा फर्श लगने वाला है इतनी जगह में। और आप plumbing का electric काम सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए दोस्तों।